नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। इजराइल के अंदर निकल चुकी हैं बम्पर वैकेंसियां। जो सैलरी होने वाली है वो दो लाख रुपए तक की होने वाली है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि क्या इसके लिए आपके पास योग्यता होनी चाहिए, क्या यहाँ पे क्राइटेरिया रहने वाला है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, कहाँ पे जाके इंटरव्यू देना है, सारी की सारी डिटेल बताई जाएगी वीडियो में। आप नए हैं, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इजराइल के अंदर अभी जंग के हालात चल रहे हैं, इसलिए बिना भारत सरकार के अनुमति के आप इजराइल की यात्रा करने से बचिएगा। लेकिन दोस्तों, आपको पता है कि इजराइल की वैकेंसीज पिछली काफ़ी टाइम से चल रही हैं और भारत से बहुत सारे लोग इजराइल के अंदर नौकरी करने गए हुए हैं। तो आपको मैं बताऊंगा कि क्या इजराइल के अंदर अभी भी इंडियन लोगों को नौकरी दी जा रही है, तो जी हाँ, बिल्कुल दी जा रही है, बात सही है। कैसे क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, सारी चीज़ों को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बता दूं कि जॉब किस तरह की है जो वहां पे मिल रही है। तो देखिए, सुपरवाइजर्स की जॉब है, पैकिंग की जॉब है, हेल्पर की जॉब है, वहाँ पे मार्बल जो के मिस्त्री होते हैं, जो एक्सपर्ट होते हैं, उनकी जॉब है, इलेक्ट्रीशियन की जॉब है, फिटर की जॉब है। इस तरह की जॉब पे यहाँ पे वैकेंसीज इजराइल में रह रही हैं। सैलरी की अगर बात करें तो जो हेल्पर है, यानी कि जिसने कहीं कोई भी काम नहीं किया हुआ है, हेल्पर है, उसकी सैलरी लगभग एक लाख रुपये महीने की रह रही है। और अगर आपको एक्सपीरियंस है किसी काम करने में, इलेक्ट्रीशियन में, फिटर में या फिर किसी और चीज़ में, तो वहाँ पे जो सैलरी मिल रही है वो आपको दो लाख रुपए तक मिल रही है। ये डिपेंड करेगा आपके काम के ऊपर। अगर सुपरवाइजर है या फिर फैब्रिकेटर है, फोरमैन है, फिटर है, इस तरह की पोस्ट है, तो लगभग डेढ़ लाख से लेकर दो लाख रुपए महीने तक की सैलरी मिल रही है। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो अगर आप किसी स्पेसिफिक फील्ड में जाते हैं, यानी कि अगर आप फिटर जाते हैं, इलेक्ट्रीशियन जाते हैं, सुपरवाइजर के लिए जाते हैं, तो आपके पास एक्सपीरियंस काम करने का होना चाहिए। लेकिन अगर आप हेल्पर में जाते हैं, जो हेल्पर रहेगा, हेल्पर का काम क्या होगा, तो उसका काम पैकिंग का भी हो सकता है, उसका काम जो फिटर होगा उसको हेल्प करने का भी हो सकता है, जो इलेक्ट्रीशियन होगा उसको हेल्प करने का भी हो सकता है। तो जो जो अपना फ्रेशर होगा, मतलब जो हेल्पर में जाएगा, वो बिल्कुल फ्रेशर होना चाहिए, उसके पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है, तब भी वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। लेकिन दोस्तों, इस नौकरी के लिए आपके पास पासपोर्ट होना ज़रूरी है। पासपोर्ट है तभी आप बाहर की यात्रा कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा कि आपको इस जॉब के लिए आखिर अप्लाई कैसे करना है। तो देखिए, इसके लिए आपकी प्रॉपर ट्रेनिंग होगी, न सिर्फ आपको अप्लाई करना होगा बल्कि प्रॉपर ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग कहाँ चल रही है, तो देश के कई सारे गवर्नमेंट आईटीआई केंद्रों पे इसकी ट्रेनिंग चल रही है। बहुत सारे केंद्र हैं, आप पता कर सकते हैं। एक केंद्र का मैं नाम बता सकता हूं, वो है government ITI, government ITI Aliganj Lucknow.
गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज लखनऊ के अंदर इजराइल के लिए डायरेक्ट वैकेंसीज चलती रहती हैं। जो भी अगल बगल के लोग हैं जो वहां पे जाना चाहते हैं वो गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज जा सकते हैं, वहां पे पता कर सकते हैं, जो भी फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं और उसके बाद उनकी प्रॉपर वहीं पे ट्रेनिंग कराई जाएगी। अलीगंज के अंदर ही प्रॉपर ट्रेनिंग कराई जाएगी और ट्रेनिंग के बाद फिर इजराइल का जैसे ही उनको वीजा आएगा उनको इजराइल भेज दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं फिर आपसे बोलूँगा कि इजराइल की यात्रा आप बिना भारत सरकार के अनुमति के न करें, भारत सरकार के अनुमति होने के बाद ही आप इजराइल की यात्रा करें। तो ये वैकेंसीज हैं इजराइल में, सैलरी बहुत ही ज़बरदस्त मिल रही है, इसीलिए बहुत से लोग वहाँ हालात ख़राब होने के बाद भी नौकरी करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि हेल्पर की ही जो सैलरी है वो एक लाख रुपए के आसपास रह रही है। एक चीज़ और मैं बता दूं कि वीज़ा का पैसा कितना लग रहा है, तो वीज़ा और टिकट का सब मिला के लगभग सत्तर हज़ार रुपये के आसपास खर्च आ रहा है, यानी कि आपके जाने का जो खर्च है वो सत्तर हज़ार रुपये के आसपास लग रहा है और जो पहले महीने की सैलरी आ रही है वो एक लाख रुपए आ रही है। हेल्पर है तब भी अगर कोई एक्सपीरियंस बंदा है तो उसकी सैलरी और ज़्यादा रह रही है। एक चीज़ और आपको बता दूं, वहाँ पे टाइम फिक्स है, हर महीने के नौ तारीख को सुबह सुबह ही सैलरी आ जाता है। जो गए हैं, अगर आपकी जानकारी में कोई होगा तो पता कर लीजिएगा, सैलरी में देरी नहीं होती है, एवरी मंथ नौ तारीख को सुबह सुबह ही सैलरी आ जाती है। तो दोस्तों जो जाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, इस अपॉर्चुनिटी का लाभ लेना चाहते हैं, वो गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज में जाके पता कर सकते हैं कि अभी कौन सी वैकेंसी चल रही है और गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज के थ्रू ही आप वहां जाइएगा। अगर आपके स्टेट में भी कहीं इस तरह की वैकेंसी चल रही है तो आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं। मेरी जानकारी में जो पुख्ता जानकारी है वो गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज लखनऊ के अंदर यहाँ पे वैकेंसी चल रही है, वहाँ ट्रेनिंग भी कराई जा रही है, भेजने का पूरा प्रोसेस यहीं से चल रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।